देश में कितने प्रकार की सुरक्षा है मौजूद, जानिए किन लोगों को मिलता है इनका लाभ। नमस्कार दोस्तों, आपको बता दें कि हमारे देश में किसी की सुरक्षा की पांच श्रेणी है जिन्हें केंद्र मंत्रालय मुहैया करवाता है। तो आइए जानते हैं कि देश में कितनी प्रकार की सुरक्षा है मौजूद और कितने श्रेणी में किसे और किन परिस्थितियों में मिलती है यह सुरक्षा। आपको बता दें कि ये सुरक्षाएं देश के कुछ V.I.P's को दी जाती है और केंद्र मंत्रालय इसकी समीक्षा करती है। तो आइए जानते हैं इन सुरक्षा बलों के बारे में। पहली है SPG सुरक्षा। आपको बता दें कि विशेष सुरक्षा दल यानी स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप SPG देश की सबसे उच्च स्तर की सुरक्षा फोर्स है जो बहुत सीमित लोगों को प्रदान की जाती है और SPG की सुरक्षा चार स्तर की होती है, इसलिए इसे सबसे सुरक्षित सुरक्षा मानी जाती है। दूसरी है Z प्लस सुरक्षा। SPG के बाद Z प्लस देश में दूसरे कैटेगरी की VIP सुरक्षा है। Z प्लस तीन स्तर की सुरक्षा होती है और इसके तहत कुल 36 सुरक्षाकर्मी मिलते हैं। इनमें से 10 एनसीजी के विशेष कमांडो होते हैं जो पहले घेरे अथवा प्रथम स्तर की सुरक्षा की जिम्मेदारी संभालते हो। इसके बाद एनसीजी के अन्य जवान दूसरे लेयर की सुरक्षा संभालते हैं। तीसरे घेरे की जिम्मेदारी अर्धसैनिक बल जैसे आईटीबीपी, सीआरपीएफ, सीआईएसएफ आदि के जवान को दी जाती है। जी प्लस सुरक्षा आमतौर पर उन्हीं केंद्र मंत्रालय या विशिष्ट अतिथियों को दी जाती है जिन्हें आतंकी खतरा हो। तीसरी है जी सुरक्षा। देश में ये तीसरी नंबर की VIP सुरक्षा होती है। इसमें जी सुरक्षा के कुल 22 जवान होते हैं। इनमें से 4-5 एनएसजी के विशेष कमांडो होते हैं जो करीबी लड़ाई की कई विधाओं में पारंगत होते हैं। ये कमांडो बिना हथियार के भी किसी दुश्मन का मुकाबला करने में माहिर होते हैं। इसके लिए इन्हें विशेष प्रशिक्षण दिया जाता है। एक स्कॉट वाहन भी सुरक्षा में शामिल होता है। एनएसजी कमांडो के अलावा जी सुरक्षा में दिल्ली पुलिस या सीआरपीएफ के जवानों को भी शामिल किया जाता है। चौथी है वाई सुरक्षा। VIP सुरक्षा में चौथे स्थान पर आने वाली वाई श्रेणी की सुरक्षा सबसे कॉमन है। ज़्यादातर VIP को केंद्रीय गृह मंत्रालय की तरफ से वाई श्रेणी की यह सुरक्षा मुहैया कराई जाती है। इसमें कुल 11 जवान शामिल होते हैं। इनमें से एक या दो कमांडो, दो पीएसओ और शेष अर्धसैनिक बलों के जवान होते हैं। और पांचवी है एक्स सुरक्षा। VIP को दी जाने वाली ये शुरुआती सुरक्षा सिस्टम है। एक्स श्रेणी में केवल दो सुरक्षाकर्मी शामिल होते हैं और इन्हीं में से एक पीएसओ भी होता है। धन्यवाद।